चलो, good morning all of you. हम लोग पेपर से चालू करेंगे और पेपर्स खत्म करने के बाद हम लोग एक्स असाइनमेंट भी करेंगे, ठीक है। तो Shivangi ma'am is doing past paper of paper B and Y one Y two एक बार के लिए डाल दिए, बट वो हम लोग दोबारा से करवा देंगे, ठीक है। And there is a mock next week and mostly paper B का खाली मॉक होगा, ठीक है। For C M and C S subjects paper B का मॉक होगा, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सितंबर तेईस का पेपर से चालू करेंगे, ठीक है। सितंबर तेईस का पेपर से चालू करेंगे। सबको वॉइस आ रहा है मेरा? चैट बॉक्स में लिख दो यस नो। चलो तो सितंबर तेईस का पेपर से चालू करेंगे। सब लोग डाउनलोड कर लिया? तो सितंबर तेईस का पेपर से चालू करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर वन में आओ, क्वेश्चन नंबर वन में आओ। सितंबर तेईस क्वेश्चन नंबर वन। सब बेंच में जगह तो है ना? हाँ, सारा बेंच में जगह है ना, कोई दिक्कत नहीं हो रहा? तो mortality table gives the value of A fifty. So A fifty का वैल्यू हम लोगों को कितना दे दिया है? जीरो पॉइंट थ्री, और इंटरेस्ट रेट मेरे को दे दिया है I is zero point zero five, ठीक है। जल्दी आओ। Calculate using appropriate approximations A bar fifty, A fifty, A bar fifty, A due fifty four. तो बेसिकली अपने को ए फिफ्टी का वैल्यू दे दिया है और वहां से ये चार छोटा छोटा चीज निकालना है। कितना मार्क्स का है देखो, ये पहले जो जो आता होगा वो सब कर लेना भाई, और बाकी जो नहीं आता होगा वो चॉइस में छोड़ देना, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग का आएगा ए बार फिफ्टी, क्या होगा? One point zero five to the power zero point five A fifty. थोड़ा सा क्विक रहना आज हम लोग को, ठीक है। या फिर इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, I by delta into A fifty, ठीक है। अब जैसे एक और चीज देख लो, A fifty is one minus D A due fifty and A fifty is what? A due fifty minus one. Again A bar fifty is what? A due fifty minus zero point five and A due fifty four. संस्कृति बोलो क्या होगा एला? Excellent. A due fifty minus three by eight. चार नंबर हम लोग के हाथ में, ठीक है। कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, कोई भी फेल नहीं होगा एग्जाम में जानबूझ के, ठीक है। Check your laptop system requirements, Word Excel अच्छे से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, your, uh, home internet speed connection. It's not a one day task. तुम लोग सोचेगा एग्जाम में मेरे संग ही ऐसा क्यों हुआ, because you did not take precautions. थोड़ा पीछे भी जगह बना लेना, ठीक है, because you did not take precautions before the exam, ठीक है ना। ज्यादा करके फोकस आज बोर्ड पे रखना, मेरा बात सुनो, मेरा बात सुनो, ज्यादा करके फोकस आज बोर्ड पे रखना। ये जो पूरा पीडीएफ है एक्सट्रैक्ट होके आप लोगों को ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। Focus should be on the board today, ठीक है। चलो थियरी क्वेश्चन बाद में करा देंगे, कॉपी जितना टाइम में होगा कर लो भाई, उतना टाइम नहीं मैं बस I have appointments, ठीक है। अब five deferred, five deferred Q X one Y, इसका मतलब क्या होगा बताओ कीर्ति, बोलो क्या होगा इसका मतलब? Five deferred Q X one Y, पाँच साल बाद five deferred Q X one Y, हाँ बोलो, पाँच साल बाद ना, जल्दी कुछ और, कोई और, लास्ट बेंच बोल, क्वेश्चन पेपर क्यों नहीं किया? फटाफट से पेपर डाउनलोड कर लो। नहीं नहीं गा, गाड़ी बाहर लगाना पड़ेगा, गाड़ी बाहर लगाना पड़ेगा। हाँ हाँ हाँ, थोड़ा चप चप के बैठो, बड़ा बेंच है, आ, छह छह जन बैठेगा, ठीक है। बैग वैग सब नीचे रख दो।
सर वहाँ पर बैठे हैं तभी सर आज यहाँ खड़े हैं। तुम गया नहीं है सीए का कोचिंग में भाई, नीचे बैठा देता था। हम लोग के टाइम का बात हो रहा है, मैं एक डिकेड, एक डिकेड हो गया मेरे को पढ़ते हुए, स्टिल स्टडिंग स्टूडेंट। ठीक है, बोलो ये क्या होगा? I guess मेरे आँखों में कुछ चला गया है। ओह, विश मांगने के लिए। बोलो तुम लोग क्या मांगे हम? पागल है क्या? पास तो वैसे ही हो जाएगा। हम बोले हे भगवान 500 का 5000 कर देना। यस, यहाँ पर जो मरने पे जो रेस्ट्रिक्शन है, मरने पे जो रेस्ट्रिक्शन है वो किस पे है? एक्स पे है, क्योंकि एक्स के ऊपर 1 है। तो बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, 5 और 6 के बीच में एक्स मरेगा और वाई बाद में कभी भी मर सकता है, ठीक है ना। बट पहला 5 साल कुछ नहीं होगा, ठीक है। So represents the probability that the first death of X and Y occurs between 5 and 6 and the first death is X, ठीक है ना। इसके बाद में, इसके बाद में बोल रहे हैं calculate showing all working the value of the expression in part 1। हम लोग को बेसिस दे दिया है, म्यू एक्स दे दिया है, राइट। सो म्यू एक्स अपने को कितना दिया है, 0.025 एंड म्यू वाई अपने को कितना दे दिया है, 0.01। You should assume X and Y are independent with respect to mortality. So कैसे करेंगे इसको बताओ। सो, इसका एक्सप्रेशन कैसे बनाएँगे, इंटीग्रेशन 5 से 6, ठीक है, TPX TPY mu X plus T DT. TPX TPY लिखा तो भाई, हाँ TPX TPY, TPX TPY भाई क्या बोल रहे तुम, ठीक है। So 5 to 6 e to the power minus 0.025 T e to the power minus 0.01 T, ठीक है, mu x plus T which is into, बोलो ठीक है, सब लोगों को समझ में आ रहा है ऑनलाइन में? यस नो थम्स अप ये सब कुछ तो दिखाओ भाई। ठीक है, एक चीज समझो, टीपीएक्स बोला है ना, तो अगर यहां पर टीपीएक्स बोला है तो इसका मतलब क्या है कि वो शुरू से टाइम टी तक जिंदा है and T can take any value between 5 and 6। ठीक है, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर 4 पे आइए। Insurance company sells 2 year endowment. पहले आज हम लोग को ये चेक करना है कि जो क्वेश्चन है हम लोग क्या उसको इंटरप्रेट कर पा रहे हैं, that is the main goal. ठीक है, ए तुम फोन पे चालू करो फटाफट, या फिर तुम फर्स्ट में आ जाओ, संस्कृति will share. ठीक है, insurance company sells 2 year endowment insurance to lives age 67 exact. So क्या हो रहा है, 2 साल का एंडाउमेंट इंश्योरेंस हो रहा है, lives age 67 exact. On exactly surrender, sorry, on early surrender of the policy, a sum equal to the total premiums received is returned to the policy holder. The surrender value is payable immediately on surrender. तो क्या बोल रहा है, प्रीमियम्स, कुछ इंटरेस्ट के लिए बोला है क्या? नहीं बोला है, तो return of premiums without interest. The company is profit testing the policy and is setting up the dependent rates of decrements. Independent mortality rates and surrender rates are given. जल्दी जल्दी, इधर इधर कहां जा रहे? First bench, right in front of the director. Independent mortality rate दे दिया है तो कैसे करेंगे? क्यू से म्यू निकालेंगे कि म्यू डायरेक्टली देख लेंगे? क्यू से म्यू निकालेंगे, राइट। सरेंडर रेट हम लोग को दे दिया है 15%, 10%। Forces of decrement are assumed to be constant. Calculate showing all working the dependent rates of surrender. ठीक है, सो सबसे पहले तो अपने को इंडिपेंडेंट सरेंडर रेट दे दिया है एक्चुअल में you know, नहीं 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 नहीं, what they have assumed is that this is the, uh, वो लोग बोला ना इंडिपेंडेंट सरेंडर रेट है। सो बेसिकली ये लोग इसको प्रोबेबिलिटी माना है, ये लोग इसको प्रोबेबिलिटी माना है, है ना। एक काम करो, रूम थ्री में जाओ, रूम थ्री में देखो एक्सटेंशन होगा, ले आओ, यहाँ पर लगा लेना। ये लोग इसको प्रोबेबिलिटी अज्यूम किया है, तो नोट में लिख दो प्रोबेबिलिटी अज्यूम किया है इसको। ये जो अपने को दिया है ना, पंद्रह परसेंट और दस परसेंट जो अपने को दिया है ना, fifteen percent and ten percent, ये लोग इसको प्रोबेबिलिटी अज्यूम किया है। तो प्रोबेबिलिटी अज्यूम किया है तो फोर्स निकालेंगे, ठीक है। प्रोबेबिलिटी अज्यूम किया है तो फोर्स निकालेंगे ना, तो फोर्स कैसे निकलेगा बताओ? Minus L N one minus zero point one five, फिर minus L N one minus zero point one zero, ये तुम्हारा सरेंडर का हो गया। उसी तरीके से मोर्टेलिटी के लिए हम लोग टेबल बुक से क्या देखेंगे? सब लोग टेबल बुक निकालो, सब लोग टेबल बुक निकालो। टेबल बुक से हम लोग क्या देखेंगे फटाफट से बताइए। हाँ, क्यू देखेंगे ना, क्यू देखेंगे। So minus L N one minus zero point zero one seven eight two four minus L N one minus zero point zero one nine nine one three. नहीं, क्योंकि उसमें ना क्या होता है, ग्रेजुएशन एंड स्मूथनिंग का कॉन्सेप्ट अप्लाइड है, तो हम लोग हमेशा क्या करेंगे, ऐसा मत करना कि कोई गिर जाए, हाँ ठीक है, और कोई आएगा तो बोल देना। मतलब हम लोग हमेशा क्या करेंगे, क्यू से म्यू निकालेंगे, ये हमेशा, चाहे फोर्स बोले चाहे कुछ भी बोले। Now the problem here is, ये लोग ऐसा क्यों किए, now they have given independent mortality rate and surrender rate. तो जब इंडिपेंडेंट मोर्टेलिटी रेट बोला है एंड तुम क्या कर रहे हैं, इधर ही, कहीं नहीं जाना, इधर ही बैठो, एक जन पीछे दो जन सामने, इधर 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 इधर, जहाँ बोल रहे वहाँ बैठो, जल्दी बैठो।
बैठो बैठो, चलो आओ, ठीक है। क्यू से हम लोग म्यू निकालेंगे, क्यू से हम लोग म्यू निकालेंगे, ठीक है। हम लोग को जैसे independent mortality rate, independent surrender rate, ये सब सब दे दिया है, ठीक है। तो जब मोर्टेलिटी रेट बोला है और हम लोग क्यू देख के म्यू निकाल रहे हैं, तो similar concept I am applying कि भाई ये जो इंडिपेंडेंट सरेंडर रेट बोला है, इंडिपेंडेंट सरेंडर रेट जो बोला है, इसको प्रोबेबिलिटी अज्यूम कर लिया है मैंने, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी से मेरे को फोर्स निकालना पड़ेगा, तो सारा फोर्स मेरा आ गया, और फोर्स से अब हम क्या निकालेंगे, डिपेंडेंट प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, which is A Q, A Q निकालेंगे, राइट। गाड़ी लग गया तुम लोग का? You can travel by bus, metro also. मना कर दी तो अरे ऐसा बायस नहीं मैं कि लड़की को हाँ बोल देंगे, सच में जगह नहीं है भाई। नहीं तुम्हारे मन में तो वही आया होगा कि सर वो लोग का हाँ बोले हैं, मेरे को ना बोल दिए। उसका फोन आया मतलब समझ गए। नहीं होने से मना नहीं करेंगे, बट मेरे पास खुद के पास दो तीन गाड़ी है तो, और पार्किंग तीन ही है। And this is the hot place of Calcutta. You know there are five to six pubs in this building. So property is cheaper but parking is expensive. Yes, because if a car value is 10 lakhs, parking value is 15 lakhs. So really sorry. ठीक है, अगर तुम सुबह बोल देता तुम लोग तो हम अपना गाड़ी नहीं लाते, ठीक है। हाँ ले लो ना, ग्रुप में डाल दो ना, कोई पेपर्स ग्रुप में डाल दो ना फटाफट। फर्स्ट पेपर में थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा है। हाँ ओ ए हट, कैसा बोल रहे हो भाई तुम? अरे I hope you don't mind. हाँ टेबल पर वन माइनस क्यू भी दिया हुआ है। वन माइनस क्यू से क्या आएगा? पी।
नहीं, वैसे तो बोला ही नहीं ना यहाँ पर, अभी तो पहले खाली फोर्स निकाल रहे हैं। ये कहां बोला है कि जो लोग नहीं मर रहे खाली वो लोग सरेंडर कर, ऐसा बोला है ना। The surrender value is payable immediately on surrender बोला है। वो वाला क्वेश्चन का टोन कैसा होगा कि पूरा साल में जो नहीं मर रहा है वो सरेंडर करेगा, तब तो, तो, तब फिर तुम क्या करता, पहले तुम करता वन माइनस, जैसे मान ले दो, दो डेक्रीमेंट है, एक है सरेंडर और एक है डेथ। डेथ के लिए बोला है कभी भी, और ये बोला है एंड ऑफ ईयर। अब इस केस में क्या होगा, दो डेक्रीमेंट होते हुए भी डेथ के लिए इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट दोनों सेम हो जाएगा। तब फिर तुम क्या करेगा, जो नहीं मरा इनटू इंडिपेंडेंट सरेंडर का रेट, ठीक है। हाँ, यहां पर बोला दोनों एक साथ, ठीक है। तो अब इसको कर लेंगे आगे। अभी हम लोग वैसे, अ, तेईस का पेपर कर रहे हैं, ठीक है, सितंबर तेईस, ठीक है। अब इसको आगे कैसे करेंगे ये बताओ। ए क्यू का फॉर्मूला बता दो बस, फिर मैं पूरा नहीं करूंगा। जैसे मान लो mu by mu by mu plus sigma one minus e to the power minus, अब यही फॉर्मूला से इस सम को पूरा बनाना है। मैंने बेवकूफ बना दिया, बोल रहा है सरेंडर पे रिटर्न ऑफ प्रीमियम है, और ये बच्चा सोच, ये सोचने लग गया होगा एग्जाम में कि ये दिया है मतलब कुछ तो करना ही है इसका, ठीक है। बट अफसोस उसका कुछ भी नहीं करना था। And over excited, over excited क्या करेगा वो, यहां पर बोला खाली डिपेंडेंट सरेंडर प्रोबेबिलिटी निकालने, वो डिपेंडेंट डेथ का भी प्रोबेबिलिटी निकाल देगा, बट उसका नंबर कितना मिलेगा, जीरो, ठीक है। तो ये सब सब ध्यान देना एग्जाम में, यही छोटा छोटा चीज पे एग्जाम पे ध्यान देंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा। अब सबका पेपर डाउनलोड हुआ पहले ये बताओ। अरे तूने पेपर डाउनलोड किया? हाँ ठीक है, डाउनलोडेड ही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आइए, चलो अब आगे चलते हैं। A car rental company purchases cars at a price of 24,000 per car. आज के क्लास पे ध्यान ज्यादा करके बोर्ड पे रहेगा, लिखना विखना मैं पीडीएफ निकाल के दे दूंगा, बस ये समझो कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब ऐसा नहीं कि बैठे ही रहोगे सुनोगे नहीं और मतलब वैसा मत करना। The company immediately rents them out to customers on a 4 year contract. तो टाइम पीरियड कितना है, चार साल का है। Before selling them at the end of the contract at a price of, oh, तो selling price is less than the purchase price because ये क्या है, car. The rental income is payable continuously throughout the 4 year period and increases by 1500. So increase in rental income is what? 1500 per year. Calculate showing all working the initial annual rental rate that the company must charge for each car in order to achieve IRR of 12%. यहां से चालू करेंगे। यस, IRR of 12%. IRR अपने को कितना बोल दिया है? नेक्स्ट वीक एंड पे क्लास तो है ही और एक मॉक भी है, पेपर बी का मॉक होगा वो, ठीक है। So most probably in the next week we will be completing all the paper B, ठीक है, एंड उसके बाद में एक मॉक होगा पेपर बी का। बोलो कैसे करेंगे, इसका इक्वेशन बनाइए। ऐ तुम बोल। हाँ, 9000 equals to 20, excellent, 24,000 equals to 9000 V to the power 4, बोलो x A bar 1, x मेरा क्या है, पहला साल का रेंटल इनकम प्लस, बोलो x plus 1500 A bar 1 V, फिर प्लस x प्लस बोलो 3000 A bar 1 V plus, हाँ वेरी गुड। ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? देखो यहां पर देख लो, हम लोग पंद्रह सौ, सॉरी एक्स से चालू कर रहे हैं, है ना, फिर अगला साल क्या हो रहा है, 1500 से बढ़ रहा है, फिर क्या हो रहा है और 1500 से बढ़ रहा है, फिर क्या हो रहा है और 1500 से बढ़ रहा है। समझ गया ना? This is what, this is x plus 1500 and so on. Clear है? हाँ, और बोला 4 साल बाद 9000 में बेच देगा। कितना नंबर का क्वेश्चन है ये? 6 नंबर का। ये टफ लग गया। एक सेकेंड, आवाज नीचे बोलो। हाँ क्या? हम्म, हाँ क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, हमको देखने दो। हाँ बोलो, ये, ये कौन कौन बोल रहा है ये सही है?
बोलो। आई ए के ऊपर बार है ना, खाली ए के ऊपर बार है। हम्म, बना सकते हैं अभी, सेम ही आंसर आएगा, ठीक है। छह नंबर का क्वेश्चन था ये। छोटा छोटा चीज पे ध्यान देना पड़ेगा, क्वेश्चन में क्या मांगा है, क्वेश्चन को पढ़ना and time management, that's how you will succeed in the exam hall. And उसके बाद मतलब पैनिक बिल्कुल मत होना। ऐसा हो सकता है कि तुम कोई क्वेश्चन किया हो वो उड़ गया हो, ये सब टेक्निकल एरर का प्रोबेबिलिटी है ऑलमोस्ट अराउंड फाइव परसेंट, मतलब हर बीस बच्चे में एक बच्चे को ऐसा फेस करना पड़ सकता है। एंड प्लीज वंस, जैसे एक, अ, पिक्चर आया था कौन सा, उसमें बोलता है नो मीन्स नो, तो ये बोला है ना कौन सा पिक्चर में, पिंक में बोला है क्या? हाँ, तो वैसे ही एक हार्ड स्टॉप का टाइम होता है, स्टॉप मीन स्टॉप। अगर एक मिनट भी ज्यादा लिखा सो that comes उसमें, तो your paper might get cancelled and I have no links there, ठीक है, first thing. Second thing is that अगर मान लो तुम लोग कोई भी ऑल्टरनेटिव वर्ड फाइल से कॉपी पेस्ट करते हो, that's all, अ, मतलब वो लोग का एआई का कोई सिस्टम होगा उससे पूरा पता लग जाता है कि क्या कॉपी पेस्टेड है, क्या टाइप्ड कंटेंट है। सो प्लीज वैसा बकवास मत करना। इंस्ट्रक्शन में दो तीन चीज एकदम क्लियर है कि तुम लोग वर्ड फाइल जो है वो कुछ, अ, उसी समय बनाना पड़ेगा, ऐसा ये सब सब नियम है, तो वो है, मतलब उसको फॉलो करना है। एंड वो लोग का जो टेक है that's, that's absolutely strong. And cheating करना तो बेवकूफी होगा, मतलब उसको होशियारी नहीं बोलेंगे, उसको बेवकूफी बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये लोग दोनों दोस्त है, ये, ये इसको फोन मिलाया, गुड, ये इसको फोन मिलाया कि जल्दी बता जल्दी बता, वन का सीखा जल्दी बता, वो उसको बता दिया दो परसेंट, ठीक है, वो लिख दिया दो परसेंट, तो उसको तो आएगा नहीं, उसको आ जाएगा, ठीक है, एंड दो साल के लिए बैन लग जाएगा। और तुम लोग का तो क्या ही जाएगा, मेरा आने वाला फीस, इसलिए हम लोग उसमें फाइव परसेंट का प्रोबेबिलिटी लेके ही मॉडल किए हैं, ठीक है। तो ऐसा मत करना, ठीक है। पेपर वैसे भी कुछ है नहीं पेपर में, यानी कितना भी टफ बना देगा ना, पेपर में कुछ भी नहीं है, क्या है ये, यानी हाँ ये सब मैम बता देगी, ठीक है, क्या ये सब सब मैम बताएगी, मैम को पूरा हैंडबुक के बारे में, मेरे को उतना I just पैसा इतना मोटा हैंडबुक पढ़ लेता तो मैं Actuary नहीं बन जाता, ठीक है।
चलो आओ नेक्स्ट में आओ। We have actuaries, they will guide you. Question number 6 पे आओ। An insurance company issues a deferred whole of life increasing annuity. Deferred whole of life increasing annuity policy to a life age 50 exact. So X मेरा कितना है? 50. Payments are continuous and start at 5,000. So payments start at 5,000 per annum from age 60. ठीक है। Once in payment, the annuity increases at 2.5% per annum compound with increases occurring continuously. तो पहले तो 10 साल कोई पेमेंट होगा नहीं, स्टार्ट होगा 5000 से और हर साल 2.5% का इंक्रीज होगा। Calculate showing all working the EPV of the annuity, 4.5% per annum effective. Mortality deferment में अलग है, ELT 15 and उसके बाद अलग है 4.5%, 4.1%. So let's start. सबसे पहले V to the power 10 L 60 by L 50, उसके बाद में इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा 5000, इंटीग्रेशन 0 से infinity 1.025 whole to the power T V to the power T T P 60 D T. इसका मतलब क्या है? तुम जितना टाइम जिंदा रहेगा उतना तुमको एनुइटी मिलेगा, राइट? 60 से लेके इंफिनिटी तक। That is why T can take any value from 0 to infinity. And यहां पर जैसे V to the power T is nothing but, अच्छा हम लोग को इंटरेस्ट रेट दिया है, सो दिस विल बिकम 0 से infinity 1.025 by one point one point zero four five whole to the power T e to the power minus zero point zero four one T D T. मैं पता 8 बजे क्लास क्यों रखा? मैं, अ, 9-10 बजे भी रख सकता था, हार्डली मैटर्स, बट मैं देखना चाहता था कि सुबह 8 बजे कौन उठ के आता है। And that's the sacrifice which everyone here is doing and it will pay off one day. मैं भी तो आराम से सो सकता था ना, संडे है, मैं टूर पे गया, <clears throat> उसके पहले मैंने तुम लोग का ही तो क्लास ले रहे थे शायद मोस्टली, ठीक है। एंड मतलब it's how much you can sacrifice, that's it. सुबह का नींद, रात का नींद, फ्रेंड्स के संग पार्टी, ठीक है, मैं बता रहे हैं मतलब, क्योंकि तुम अपना बर्थडे में को इनवाइट किया था फर्जी कैफे में। अच्छा तुम क्या था क्या, सॉरी। सो यही है, ये सब त्यागना पड़ता है, छोड़ना पड़ता है, sacrifice is all you need, ठीक है। क्या चीज का लालच?
ठीक है, ये ला समझ में आया सबको? हाँ, बहुत बेसिक बेसिक चीज है, पता है प्रॉब्लम कहां पर है कि हम लोग अभी वो सब करने जाएंगे जो पहले कभी ना देखा था। फॉर एग्जाम्पल तुम लोग अभी मैट के अंदर अंदर घुस के पहले जो करने का पहले वो करो, ए, मैट के पीछे का एग्जाम स्टाइल मत भूलना, एक्स असाइनमेंट और पास पेपर तो मैं करा ही रहा हूं, मैट के पीछे का जो एग्जाम स्टाइल वाला जो क्लास है वो सब लोग देखना, एंड कुछ अगर मैंने एग्जाम स्टाइल छुटवा दिया तो वो तुम लोग कर लेना, ठीक है। Paper B and Y two ये तो करना ही है, ये कर लिया मतलब 70, समझ गया ना, ये कर लिया मतलब सेफ, फिर उसका जो करना है करो, मतलब पढ़ाई करना है अभी 2 महीना, फिर उसके बाद तुम 1 महीना ऑफ ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अभी 2 महीना तुम लोग एकदम, आ, हाँ 40 डेज रफली, ठीक है ना, तो ये 40 दिन पढ़ो, फिर तुम लोग 2 महीना ब्रेक, 2 महीना तो नहीं, 1 महीना is fine, 1 महीना, 1 मंथ is fine, 1 महीना कुछ नहीं करना होगा, आराम से you can chill out, you can go and have हुक्का, नो प्रॉब्लम, ठीक है। एंड सो कुछ भी करो उस समय, उस समय स्पेशल फ्रेंड को टाइम दो। लेकिन अभी तुमको लगता है अभी हम सोशल मीडिया पे एक्टिव हो जाएं, अभी हम घूमने चले जाएं, अभी शादी का सीजन है, नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है। Now is the time to gear up and study, okay. चलो ये वाला हो गया। नेक्स्ट किसको, ये तो उससे सॉल्व होगा, हाँ you into we से सॉल्व होगा ये तो। जैसे मान ले आईलेट रूल लगा और सॉल्व कर, ये ई एक्सपोनेंशियल है तो ये, अ, वी बन जाएगा और ये यू बन जाएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 7 पे आइए। ये सब भी करना पड़ेगा, मतलब क्या होता है? A company has to meet liability payments at the end of each of the next 25 years. The payment at the end of the first year is 1.2 million pounds. Thereafter, the payments are expected to increase at a fixed rate of calculate showing all workings the duration of the company's liabilities using interest rate 7%. बोलो कैसे होगा?
The payment at the end of first year is इतना, कितना है payment at the end of first year? 1.2. So 1.2 V plus 1.2 into 1.043902 V plus dot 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 plus 1.2 into बोलो 1.043902 का पावर में 24 V to the power 25। इसको नहीं लेके आएगा तुम लोग अपने साथ? उफ, I am sick. ठीक है, 7% है ना, एक बार करो तो 1.07, 1.07 divided by one point one point zero seven divide by 1.043902 कितना आ रहा है बताओ? तो मतलब 2.5% आएगा। हाँ, और एक चीज है, अभी हम लोग को इसका डीएमटी निकालने बोला है ना, so this will be 1.2 into 1 V to the power 1 plus, मेरे बात ध्यान सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं, 1.2 इंटू 2, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 1.043902, so this is 1.2 V dash plus 1.2 V dash का plus dot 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 1.2 V dash to the power, अब, अब, अब 1 by 1.043902, okay I don't mind, 1 into V dash, 2 into V dash का plus 3 into V dash I A 25 at the rate I dash. Clear हो गया है ना? So this is what, solve कर लो इसको, हो गया तो और क्या। This is I A 25 at the rate I dash percent which is 2.5%, और बाहर वाला तो एज इट इज रहेगा। ये ऊपर का हो गया और नीचे में क्या हो जाएगा? ए, अरे नीचे में तो यही रहेगा, नीचे में तो ये रहेगा ना। क्लियर है सबको? नहीं, अरे ये तो प्रेजेंट वैल्यू हो गया ना, फिर ये तो न्यूमरेटर निकाला, वी के जो पावर में है वो नीचे आएगा, वी के जो पावर में है वो नीचे आएगा ना। सो फाइनली क्या हो सकता है, देखो ये वाला जो पूरा पार्ट है ये तो दोनों में कट जाएगा, ऊपर नीचे दोनों में कट जाएगा। फाइनली क्या आएगा, I A twenty five by A twenty five. बोलिए हाँ कि ना? तीन दिन का कॉन्फ्रेंस में सिर्फ एक ही बात बोला है, जो भी आया बोला है कि पच्चीस हजार Actuary चाहिए। बोला अभी कितना होगा, दो हजार, इक्कीस सौ, बाईस सौ मैक्सिमम। क्या चीज पास, पास रेट वो सब छोड़ो ना, पास वास तुम लोग क्या स्टूडेंट माइंडसेट बोल रहे हैं। इंडिया का जो पेनिट्रेशन, हमने बहुत स्टडी किए। Prime Minister Modi is having a vision, vision 2047 to make India a developed country. So in the next 25 years the insurance penetration in India, which is a developing country, will go from 5 to 6, माने 5 से 6% अभी है, लेस देन 5%, लेस देन 5% मतलब हर 100 लोग में सिर्फ 5 लोग ही इंश्योरेंस का मतलब जानते हैं, ठीक है। सो डेवलप कंट्री में 12 से 13% है, हाँ बस। सो एक तो इंडियन कंपनीज का डिमांड बढ़ेगा when more and more products are sold. दूसरा है सोफिस्टिकेटेड इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स डेवलप होंगे, जैसे for example currently simple products are term insurance, deferred, जो हम लोग पढ़ते वैसा ही है, but now you see everything is being insured, your home, your car, okay, your movie ticket, your flight ticket, everything is having an insurance, your phone, okay, dental insurance, everything. Like foreign में इट्स वेरी डेवलप्ड, फॉरेन में देयर इज नो, uh, मतलब वहाँ पर ऐसा होता है कि कोई भी कंटिजेंसी नहीं है इंसान के लाइफ में। इंसान का लाइफ खत्म हो गया तो लाइफ इंश्योरेंस है, हेल्थ खराब हो गया तो हेल्थ इंश्योरेंस है, आप बाहर पढ़ने जा रहे हो तो ट्रैवल इंश्योरेंस है। So there is no kind of contingency in a person's life, so everything is being insured. Plus जो एमएनसी कंपनीज है वो इंडिया में अपना ऑफिस एस्टेब्लिश कर रहे हैं। जो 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 कंपनी में 3 साल पहले, 4 साल पहले 30 लोग काम करते थे, आज वहाँ पर 300 लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। एंड ये रुकने वाला नहीं है।
So you are in a very great profession, but never compromise your ethics for that. तुम लोग को अभी एग्जाम में ऐसा लग रहा होगा ये ऐसा कर लेते हैं, उससे बहुत बड़ा प्रोफेशन में हो तुम लोग। आने वाला टाइम में पहले क्या होता था, खाली ट्रेडिशनल सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट था, ओनली इंश्योरेंस, चार पांच फॉर्म्स ऑफ इंश्योरेंस है, यूके डिफाइंड बेनिफिट पेंशन ये सब में था। बट अभी यूएस, यूके, एशियन सब जगह पे वी आर इन डिमांड। हाँ चलो ठीक है, समझ में आया? अच्छा इसके बाद का भी है, the rate at which payments are expected to increase has been revised and is now greater than इतना। ओ ग्रेटर देन इतना है, तो अगर इसको बढ़ाएंगे तो मतलब मेरा पुल रेट कम हो जाएगा, राइट? एंड पुल रेट कम होने से डीएमटी बढ़ेगा, पुल रेट कम होने से डीएमटी बढ़ता है। याद है हम लोग ऐसे किए थे एक तो ग्राफ, ठीक है। एक बार देखते हैं ये लोग क्या लिखा है। If the increase rate is greater than this, the size of future cash flows would increase. This would give a greater weighting to the present value of payments. So the mean term of the cash flows weighted by present value would increase. समझा ना? देखो क्या हो रहा है, ये वाला जो है, देखो यहां पर क्या हो रहा है, ये देखो, ये रहा, मैं समझाता हूं। ये लोग क्या बोल रहे हैं, 1.07 बाय 1.043902, ठीक है। सो अगर ये है, अगर ये बढ़ रहा है, अगर ये बढ़ रहा है तो ये पूरा गिरेगा, राइट? ये पूरा गिर रहा है, मतलब मेरा जो डिस्काउंट रेट है, मेरा जो डिस्काउंट रेट है वो कम हो जाएगा। अगर मेरा डिस्काउंट रेट कम हो जाएगा तो क्या होगा बताओ? प्रेजेंट वैल्यू बढ़ जाएगा। एंड डीएमटी का मतलब क्या होता है? डीएमटी का मतलब क्या होता है बताओ, बोलो। DMT is what? Mean of the term of the cash flows weighted by present value. So ये जो प्रेजेंट वैल्यू जो वेट्स की तरह एक्ट कर रहा है, ये बढ़ रहा है, मतलब क्या होगा, मेरा डीएमटी भी, माने वेट बढ़ रहा है, समझ रहा है? Summation of F X by summation F, ये बढ़ रहा है, ये वाला और ये वाला बढ़ रहा है, तो ये दोनों बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है? ठीक है, डीएमटी will increase. एकदम सिंपल लॉजिक क्या है, लीनियर रिलेशनशिप होता है, जैसे जैसे आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाओगे वैसे वैसे डीएमटी गिरता है। बट अभी आप क्या कर रहे हो, इंटरेस्ट रेट कम कर रहे हो तो डीएमटी बढ़ेगा। बोलो, ठीक है ना?
आने वाला युग हमारा है, प्रिपेयर करिए उसके लिए, ठीक है। ये हो गया। वही लिखा है, the size of future cash flows would increase, this would give a greater weighting to the present value of payments made in the future, and so the mean term of the cash flows weighted by present value would increase. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 करिए, मैं 2 मिनट का टाइम दे रहा हूं, चालू करिए क्वेश्चन नंबर 8। एसी पीछे ले, एसी ऑफ कर दो, इधर का ऑफ नहीं होगा, नहीं कुछ नहीं होगा, ठीक है। हाँ नहीं, तुम लोग को ये वाला समझ में आया ना? इसमें क्या हो रहा है कि हम लोग बेसिकली जो इंक्रीज रेट है वो बढ़ेगा, मतलब डिस्काउंट रेट गिरेगा। डिस्काउंट रेट गिरने से प्रेजेंट वैल्यू बढ़ रहा है, प्रेजेंट वैल्यू बढ़ने से वेट्स बढ़ रहा है। Because DMT में क्या होता है, mean of the term of the cash flows weighted by the present values. So present value बढ़ रहा है मतलब क्या हो रहा है, वेट बढ़ रहा है, वेट बढ़ने से मीन भी बढ़ेगा, ठीक है ना। सो मेरा डीएमटी बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, A life insurance company issues a 15-year decreasing endowment insurance policy which provides a sum assured given by the formula. Formula क्या है? 1,55,000 minus 5,000 T. The sum assured is payable on maturity at 860 exact or at the end of the year of death if earlier. Level premiums are payable annually in advance. Gross premium निकालना है, फिर हम लोग को निकालना है prospective gross premium reserve immediately before the six premium, मतलब टाइम 5 पे निकालना है। याद आ रहा है? बोलो कैसे करेंगे इसको, कितना साल प्रीमियम होगा? मोर्टालिटी बोला A M ninety two ultimate, 6% per annum interest, initial expenses 300 at issue plus 25% of the first premium, renewal expenses 3% of the second and subsequent premiums, claim expenses 2% of the, बोलो ठीक है, चलो आओ बोलो इसको कैसे करेंगे, बोलो। P A due 45 15, बोलो हम लोग को बोला रिन्यूअल एक्सपेंसेस 3% और 15 साल का decreasing term insurance, sorry decreasing endowment insurance policy है, तो पहला साल में कितना होगा 1,50,000, फिर 1,45,000 एंड सो ऑन, ठीक है, डिक्रीजिंग एंडाउमेंट इंश्योरेंस है, तो कैसे करेंगे बताओ? 1,55,000 ए 45 15 और यहां पर इंटू 1.02 हो जाएगा जो कि मेरा क्लेम एक्सपेंस है। हाँ हाँ दोनों में कर देंगे। माइनस फाइव थाउजेंड से गिर रहा है, आई ए इसके बाद में और क्या क्या है? 300, फिर क्या बोला है? अब एक काम करो, प्रीमियम को 97% से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या होगा? 0.25 बोला है ना, यहां पर 0.22 पी कर दो। क्या 25% बोला है तो 25% को I am doing as 22% का खर्चा उधर दिखा दिया और 3% यहां प्रीमियम से कम कर दिया। हर एक रुपया जो प्रीमियम आएगा उससे 3%, अरे बोलते नहीं हो, चला जाएगा। और पहला साल में 25% चला जाएगा क्योंकि initial commission is very high, initial expense is very high, ठीक है ना। सो 22% एंड 3%, सो 3% यहां ऑल टोटल में एडजस्टमेंट कर दिया, बोलो ना हाँ, और 3% और यहां 22%, ठीक है। शॉर्ट 25% यहां करते, इससे अच्छा मैंने यहां कितना किया है 22, और यहां मैंने कर दिया 97, मतलब यहां 3% का एडजस्टमेंट कर दिया, तो रिन्यूअल यही आ गया ना। वहां करते 0.03 पी ए ड्यू पूरा माइनस वन, इससे अच्छा यहीं पर एडजस्टमेंट कर दिए।
ये तो इसका इनर कैलकुलेशन दिखाना जरूरी है।
हाँ, एक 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 करके दिखाना पड़ेगा भाई, नंबर नहीं मिलेगा। क्या बोल रहे क्या नहीं? हाँ, ये इक्वेशन का तो एक नंबर है
नहीं बोल रहे, ये जो आप थ्री परसेंट वाला किए वो इनर कैलकुलेशन बोल रहे हैं।
ना। ना, ये तो समझ में आ ही रहा है, ये तो समझ में आ ही रहा है। ए, क्या प्रॉब्लम हो रहा है? सीधा मतलब ये उल्टा है, तो फिर सीधा क्या है? क्या बनाते हैं? एक सेकंड, तुमसे बात करें, एक मिनट को। क्या बनाते हैं? अरे बोलो तो क्या बनाते हैं पूरा। अब ऐसे तुम बोली ना ये उल्टा है, पूरा बोलो अब। पी ए डी ए, बात करेगा निकाल देंगे। ए जिगीषा बोलो, P A due 45 15, एक लाख पंद्रह हजार, one lakh fifty three thousand.
ओके, ए, हाँ, जो बोला माइनस और प्लस, प्लस करके माइनस कर देंगे, समझा? हाँ तुम उसको बोलने दो ना, बोलो। ये लोग सब तुम्हारे तरक्की से जलते हैं, तुम ध्यान मत दो इनकी बातों में, तुम बोलो। फाइव थाउजेंड आई ए, हाँ पहले मेरे को बोलते रहो, अभी मैं कुछ पूछ रहा हूं, बोलो बस खाली। प्लस थ्री हंड्रेड, ये लोग मैं बोला ना, तुम ये समझ लो हर हंसती हुई लड़की तुम्हारी दोस्त नहीं हो सकती है, दुनिया ऐसी ही है। हम बोल रहे हैं मत सुनो, एग्जाम में भी ऐसी करेगी, तुम्हें कंफ्यूज कर देगी पूरा। हम मेरे, हाँ बोलो। प्लस जीरो पॉइंट, हाँ अरे हम तो देख रहे तुम्हारे साथ, देख भी नहीं सकते क्या? Zero point zero three P, एक सेकेंड, ए एक मिनट रुको, एक मिनट, ए इधर देखो, ये थ्री थाउजेंड कहां से है पहले तो ये बताओ। तुम बोलेगा उसके लिए, तुम बोलेगा उसके लिए? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, तो ये उल्टा नहीं हुआ? एग्जामिनर को कैसे समझ में आएगा? माने तुम ये बोलना चाहती, अब मेरे को समझ में आ गया, माने तुम ये बोलना चाहती हो कि डेढ़ लाख जो पहला साल का है इसका, एक मिनट, डेढ़ लाख का दो, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख का दो परसेंट तुम बोल रही हो ना, राइट?
एक, ए, तुम लोग चुप रहेगा, दोनों का दोनों चुप, सर सर मत करो। एक मिनट बोले। हाँ, क्लास थ्री में, क्लास थ्री में हमको पढ़ाया गया था amount and percentage are not same. हाँ, तुम, तुम अमाउंट लिख दी तो हर बार क्या वो दो परसेंट सेम रहेगा? तुम चुप रहोगी एक मिनट। जब अमाउंट गिर के एक लाख बीस हजार होगा तो क्या इसका दो परसेंट सेम रहेगा? और एक बात, और एक बात,
आएगा यही है स्टूडेंट।
डिक्रीजिंग में प्लस कहां से होने लगा भैया? जो हंसा, अबे तुम क्या बोल रहे हो भाई, तुम क्यों हंस रहे हैं? वो कैसे छोड़ दें हम? प्लस करें कि माइनस? Thank God. ये तीन, ऐ सुनो, ये जो हुआ है यहां पर आज, ये आपके साथ एग्जाम हॉल में भी हो सकता है। सावधान रहें और सतर्क रहें। यहां पर तीन हजार जो है, तीन हजार एक अमाउंट वो कर दी, बट अमाउंट तो चेंज हो रहा है, तो चेंजिंग अमाउंट, अडेप्टेबिलिटी, ठीक है। अगर तुम अपने, अपने आप को अडेप्ट नहीं कर सक रहे हो, जैसे बहुत लोग बोलते हैं हम तो पेन और पेपर पे ही देंगे, I shifted to I A I, अब ले लो मजा, ठीक है। तो adaptability is the key word, ठीक है। अडेप्टेबिलिटी ये जो तुम की हो ना, अब मेरे को समझ में आ गया भाई। तुम जागो नींद से, तुम ये क्या कर रही हो यहां पर? डिक्रीजिंग बोला है, तुम प्लस कर दी, चलो ठीक है, लेकिन तुम इतना तो दिमाग लगाती कि तीन हजार एक स्पेसिफिक अमाउंट है, ये तभी अप्लाई हो सकता है जब तुम्हारा सम एश्योर्ड चेंज नहीं हो रहा है। यहां तो हर साल चेंज हो रहा है, तो वो परसेंटेज दिया ही इसीलिए है। अगर अब एक मिनट, अब एक मिनट, अगर उसको अमाउंट ही देना होता तो वो अमाउंट देता ना।
अगर उसको अमाउंट ही देना होता तो वो अमाउंट देता। ये डायरेक्ट, ये जो सीधा सीधा है, ये बहुत ही लंबा पड़ सकता है, आपको मंजिल तक पहुँचने के लिए छह महीना और लग सकता है। ठीक है, ये गलत है, ये वाला गलत है, यही सही है। इसमें हाँ एक बात हम मान सकते हैं, इसमें सिर्फ एक चीज जो है वो चेंज हो सकता है। जो चेंज हो सकता है वो ये है कि यहाँ पर पॉइंट नाइन सेवन नहीं, मेरे को लगा तुम इसका बात कर रही हो। पॉइंट नाइन सेवन जो है इसको हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं, which is zero point zero three into ADU वाला पूरा, because यहाँ पर मैंने एडजस्टमेंट। अब इसके बाद नेक्स्ट, बहुत ज्यादा बात हो रहा है, हाँ बोलो, नहीं लेना है, ठीक है, हाँ तुम बोलो। अब इतने से बोली थी, बोलो आप मेरे, मेरे तो देख के आओ। वी फाइव बताइए। देखा ऐसा ऐसा क्वेश्चन फेंकेगा ना एग्जाम में, बोला immediately before the sixth payment is due, और तुम लोग क्या निकालेंगे एग्जाम में? अब फ्रेंड को फोन मिला है, फोन अ फ्रेंड, नहीं नहीं, वो बोलेगा देख अगर, देख अगर अच्छा दोस्त हुआ, बहुत ही अच्छा दोस्त हुआ जो तुम्हारा तरक्की से प्यार करता हुआ, तो क्या करेगा, ए वी सिक्स का आंसर बता दो। तुम बोलेगा वी सिक्स वी फाइव निकालना था ना, अरे पागल है क्या सर, क्लास में करा तो याद नहीं देखो, अरे उस दिन तो मैं एब्सेंट था। मैंने, मैं अपना एक स्टोरी शेयर करना चाहूँगा, मैं भी चीटिंग किया हूँ, ठीक है, सीए फाइनल में, ठीक है, सीए फाइनल में, मतलब विश्वास करो that was the first and the last time, और अब हमको नहीं, जस्ट मेरे को पता था, मैं, मेरे को डाउट था बी और डी में, ठीक है, मैं उसको पूछा भाई इसका, बोला ए श्योर। मैं उसको पूछा, मैं बोला भाई इसका, बोला ए श्योर, बड़ा बहुत कॉन्फिडेंट लग रहा है तो, ठीक है, मैं उसको मिटाया, ए में टिक किया, ठीक है, एंड I got 199 out of 200। Sorry, मैंने 200 was the pass, I got 199। मैंने 400 में 200 चाहिए होता है, मेरे को 199 आया, फेल्ड इन ऑडिट, ठीक है, सो प्लीज <laughs> बचिए, सावधान रहिए।
V five, V five, V five में आइए तो क्या हो जाएगा? वी फाइव मतलब छठवां साल से करना है, छठवां साल, six year, one lakh fifty five thousand minus five thousand into six, कितना आ रहा है? तो क्या लिखेंगे? One thirty minus five, so one thirty into one point zero two A. ऐ बात मत करो, बात मत करना, माइनस। इसके बाद बोल रहा है आइडेंटिफाई, सोलह नंबर का क्वेश्चन है, बताओ। ऐसे नंबर उड़ रहे हैं, पकड़ने वाला कोई चाहिए। मैंने सोलह नंबर जैसा इसमें कुछ भी लगा। अब जबरदस्ती का तुम लोग दो परसेंट की जगह तीन हजार चार हजार लिख के आओगे तो इसका तो कुछ उपाय नहीं है ना भाई। क्वेश्चन में बोल रहा दो परसेंट, तुम उसका अमाउंट में कन्वर्ट करके लिख के आ जाएगा। The company calculates surrender values as the retrospective reserve using the basis described in part 1 but using interest rate of 5%. Retro means क्या? अक्यूमुलेट करना है। अक्यूमुलेट पांच पे कर रहा है तो कम अक्यूमुलेट होगा, टान छह पे रहा है तो ज्यादा टनेगा। ज्यादा टनेगा मतलब क्या होता है? पीवी कम। Okay, identify with reasons whether the surrender value will be greater than, equal to or less than the amount calculated in part 2. If the rate of interest had been 6%, तो दोनों सेम हो जाता। The prospective and retrospective reserves would therefore always been equal. However, as the rate of interest used for retrospective is lower than 6%, then the premium less benefit and expenses will accumulate at a lower rate. मतलब कमेंट भी देखो कैसा पाती टाइप का कमेंट दिया है। मैंने कुछ तो दे देता भाई घुमा के। मैंने बोला है छह की जगह पांच में करेंगे, बताओ क्या होगा, क्या होगा?
मैंने पांच पे ऑब्वियस सा बात है ना, कम अक्यूमुलेट होगा, ये तो एकदम बेसिक चीज चल रहा है। टान ज्यादा पे रहे हैं, छह पे टन रहा है और यहां पर अक्यूमुलेट कम पे हो रहा है। The resultant surrender value will therefore be lower, lower, ठीक है, yes, pricing and reserving basis तीनों सब सेम पे हो जाता ना। Next is question number nine. आइए आगे बढ़ा जाए जीवन में, बहुत रह लिए पीछे, अब हमारी बारी है। चलो, explain why life insurance company might need to set up non unit reserves. Obvious सा बात है, स्टेबिलिटी चाहिए होगा। रिजर्व क्यों बनाते हैं? कि हम लोग लाइबिलिटी टाइम पे मीट कर पाए, ठीक है ना, शॉक्स नहीं लगे, ठीक है। A four year unit link policy issue to a life age 45, मतलब एक्स कितना है मेरा, बोलो ना, एक्स कितना है मेरा, एक्स कितना है मेरा, following pattern minus minus minus. समझा हम क्यों माइनस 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 बोले? Because fourth year से तो मेरे को मतलब ही नहीं है। Calculate showing all working the net present value of the profit, चार नंबर का, बाप रे बाप। Calculate showing all working the non unit reserves, recalculate. Oh my God, ये क्या है भाई? अरे वो जो जीरोआइजेशन में हम हिंदी में बोले थे ना, उसी को देखो इंग्लिश। हर्षिता फोन यूज मत करो। It is a principle of prudent financial management that once sold and funded at outset a product should be self supporting. मैंने बोला था ना पैसा मांगने मत आना, उसी को इंग्लिश में कन्वर्ट करके लिखा है। एक बार में बोलो कितना रुपया चाहिए, बार बार पैसा मांगने नहीं आना, इसीलिए हम लोग नॉन यूनिट रिजर्व्स बनाएंगे, ठीक है। अब NPV, what it's written here, इतना में इतना ही मिलेगा ब्रो। एनपीवी आठ परसेंट पे टानेंगे यार, ये मैं नहीं कर रहा हूं, प्लीज कर दे क्या। Minus forty point seven five into one point zero eight to the power minus one minus P forty five, please मत पूछना, जिंदा रहेगा पहला साल तो ही।
सर दूसरा साल जिंदा, अरे यार दूसरा साल जिंदा तो मान के फर्स्ट ईयर के एंड पे जो जिंदा है उसी का तो प्रॉफिट है ना ये, ठीक है। फर्स्ट ईयर के एंड पे जो जिंदा है उसका सेकेंड ईयर पे प्रॉफिट रिफ्लेक्शन है ये, ठीक है। तो उस साल का कभी नहीं करते, उसको छोड़ के करते हैं, नहीं। Minus two P forty five, ए पीछे वाले ऐसे चलाओ, into fifteen point seven six by one point zero eight का plus three P forty five into एक सौ ग्यारह point five four whole divided by one point zero eight to the power four. सबसे पहला हम लोग कहां पर निकालेंगे बताओ? सबसे पहला हम लोग निकालेंगे we to, कितना आएगा बताओ? 15.76 डिवाइड बाय, देखो ये हम लोग रिजर्व बना रहे हैं और क्वेश्चन में क्या बोला है, reserving interest rate is what, 4%। V two बनाएंगे तो ये मेरा कितना आ जाएगा बताओ, बोलो कितना आएगा ये, 15.15। सो मेरा revise cash flow time to पे कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी पॉइंट वन फोर तो था ही, minus fifteen point one five P forty five select plus one. बोलो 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 ना। हाँ सेलेक्ट मोडालिटी बोला है ना। बेसिकली देखो ये वाला जो we to वाला रिजर्व है ये उन्हीं लोगों के लिए बनेगा जो लोग 1 से 2 सर्वाइव कर रहे हैं। We to वाला रिजर्व सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए बनेगा जो लोग 1 से 2 सर्वाइव कर रहे हैं। V two, V two, V two, ये पूरा, हाँ ठीक है, ये सी एफ टू आ गया रिवाइज कैश फ्लो। अब बताओ we one ये कितना आ रहा है? फोन बंद कर दो अपना, सुबह सुबह गुड मॉर्निंग चालू हो गया।
सात साल बाद जब बोलेगी ना I was joking, आपके साथ एक छोटा सा प्रैंक हुआ है, वो देखिए कैमरा। ठीक है, सी एफ टू। अब we one बोलो, we one बोलिए, thirty five point two seven by one point zero, thirty three point nine one three seven. अब रिवाइज कैश फ्लो टाइम वन का कितना हो जाएगा? Minus forty point seven five minus thirty three point nine one P forty five select. मैं चलो समझ रहे हैं ना? रिजर्व्स बनाने से क्या हो जाएगा? प्रॉफिट डेफर हो जाता है। फिर इसका हम लोग को एनपीवी निकालने बोला है, तो इसका हम लोग एनपीवी कैसे निकालेंगे? ये आएगा अपना कितना, माइनस सेवेंटी फोर पॉइंट समथिंग आएगा। तो minus seventy four point divide by one point zero eight, फिर जीरो जीरो है और फिर फोर्थ ईयर का है, उसमें करेंगे three P forty five select into one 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 point five four whole divide by one point zero eight to the power four. The net present value after zeroization is smaller than before setting up non-unit reserves as the effect of deference, deferring the emergence of profit या फिर bringing forward the early year losses. माने लॉसेस को आगे लेके आ रहे हैं ना। As earlier cash flows are used to set up these reserves, profits are now discounted for longer. Also, the rate at which profits are discounted is greater than the accumulation rate. माने रिजर्व कितना पे बना रहे हैं? चार में, और टान रहे हैं आठ में। So basically this is has the effect of lowering the NPV. जब हम लोग रिजर्व सेटअप करेंगे तो क्या होगा? एनपीवी will be lower. क्यों? Because reserving rate is less than, ये सिखाया था ना, reserving rate is less than, uh, discount rate. So इस केस में क्या होगा? गिरेगा। When reserving rate is equal to discount rate, कोई बात, कोई फर्क नहीं आएगा। And when reserving rate is greater than discount rate, बढ़ जाएगा एनपीवी। ये तीन इंपैक्ट मैंने बताया है, ये आएगा एग्जाम में, ये वाला, ये तीन इंपैक्ट जो बताया ये एग्जाम में आएगा, याद रखना। फिर उसमें हम बोला नहीं कराए थे।
देखो, हाँ बोलो, पहले डाउट्स पूछ लो सारा, बोलो कौन सा वाला, वो हम बताएंगे, उसके पहले का बोलो। इन, इंस्टीट्यूट का मैट वाला क्लास जो नहीं देखा सिर्फ उसी को डाउट हो सकता है, एकदम क्लियरली बताया है उसमें और क्लास में भी, दोबारा से हम बता रहे हैं, सुन लो। देखो बेसिकली क्या हो रहा है, एक हम लोग को बोला है रिजर्व का रेट है और एक रिस्क डिस्काउंट रेट है, ठीक है। तीन केस लेते हैं, रिजर्व का रेट है चार परसेंट, ये है आठ परसेंट, और अगर तुम लोग, अ, रिजर्विंग मान लेते हैं, रिजर्विंग कर ही रहे, ये जैसे कि है ना we one we to बनाना, इस केस में क्या होगा, आगे तो लेके जा रहा है कितना में, चार में, और टान रहा है कितना में, आठ में। किसको आगे पीछे कर रहा है, प्रॉफिट फिगर्स को। सो बेसिकली इससे क्या हो रहा है, defer the emergence of profit, या फिर लॉसेस को तुम आगे लेके आ रहे हैं, ठीक है। सो इसीलिए तुम्हारा जो एनपीवी है, एनपीवी है वो गिरेगा। यही मान लो ये भी आठ है और ये भी आठ है तो कांस्टेंट रह जाएगा। और अगर मान लो ये है तुम्हारा दस और ये है तुम्हारा आठ, तो इस केस में बढ़ जाएगा, क्योंकि आगे लेके जा रहा है दस में और पीछे लेके आ रहा है आठ में, ठीक है। देखो लिख दिया यहां पर, it will have no impact on the NPV calculated in two A as no reserves were set up. The NPV calculated in two C will increase because the interest earned on funds has increased, or equivalently the reserves needed to be set aside will be smaller. हम लोग को इसमें क्या क्वेश्चन पूछा था, the interest rate used to calculate the reserve has changed to J percent. समझा, पहले बोला चार परसेंट है, फिर बोला अब जे परसेंट कर दे रहे हैं, जो चार और आठ के बीच में, मतलब बढ़ा दिया, बढ़ाया है ना। बढ़ाने का मतलब क्या है, बढ़ाने का मतलब क्या है, ये इंपैक्ट आएगा कि समझो ना, इतना नहीं बढ़ाया है, थोड़ा सा ही बढ़ाया है। कंपेयर करने बोल रहा है चार से, ये देखो मैं बोल रहा हूं चार से तुम गया मैं भी पांच में, तो तुम रिजर्विंग रेट को बढ़ाया, तो बढ़ने से क्या हो रहा है देखो ना, चार आठ दस, पहले जो गिर रहा था फिर कांस्टेंट हुआ फिर बढ़ा, तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, वो नीचे से उठ के ऊपर ही तो जा रहा है। तो चार से पांच जब होगा तो क्या होगा, बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा, एनपीवी। देखो क्या लिखा है, बोलता है एनपीवी लोअर तो रहेगा, लोअर तो रहेगा बट पहले से बढ़ेगा, ठीक है।
एक्चुअल में देखो, ये देखो एक दो तीन और चार साल का प्रॉफिट फिगर्स है। हो क्या रहा है, इसके जस्ट प्रोटी के पहले क्या रहता है, इंटरेस्ट ऑन रिजर्व। प्रोटी के पहले क्या आता है, इंटरेस्ट ऑन रिजर्व। यहां पर देखो कॉलम्स देखो, transfer to reserve, interest on reserve, प्रोटी। अब मेरा बात समझो, यहां तक जो आया था, यहां तक जो आया था, अगर ये डायरेक्टली यहां चला जाए, राइट, अगर ये डायरेक्टली यहां चला जाए, फिर यहां पे जो आया था डायरेक्टली यहां चला जाए, यहां पर जो आया था डायरेक्टली यहां चला जाए, और यहां पर जो आया था डायरेक्टली यहां चला जाए, तो क्या होगा, transfer is a negative column. तो प्रोटी मेरा कैसा कैसा दिखेगा, सौ, दो सौ, दो सौ, तीन सौ। बट अगर कुछ यहां जा रहा है तो कैसा दिखेगा, देखो यहां पर मान लो, यहां पर तो कुछ कैसा दिखेगा, पचास, फिर यहां पर दिखेगा मान लो सौ, यहां पर दिखेगा मान लो डेढ़ सौ, समझ गया। और यहां पर क्या होगा, साढ़े चार सौ। जैसे यहां पचास, डेढ़ सौ और यहां ये, ये पांच सौ हो जाएगा मोटा मोटी। क्या हो रहा है, जो प्रॉफिट यहां दिखना था वो नीचे दिख रहा है, समझा। अब इसमें समझो तुम क्या किया, यहां पर एक डैम बना दिया, समझ गया, बोला आगे नहीं जाने देंगे, आगे नहीं जान, तो यहां पर कुछ पैसा अक्यूमुलेट होने लगा, ठीक है, यहां पर कुछ पैसा अक्यूमुलेट होने लगा। अब यहां पर जो पैसा अक्यूमुलेट होने लगा ये रिजर्व में चला गया, ठीक है। अब जो रिजर्व में चला गया उसका ब्याज तो बोल रहा है चार, ठीक है, तो मतलब जब आगे गया तो इंटरेस्ट कितना पे लग गया, चार परसेंट, चार परसेंट, चार परसेंट। तो रिजर्व में जो पैसा इकट्ठा होते चला गया, रिजर्व पे जो पैसा इकट्ठा होते चला गया उस पर ब्याज कितना मिला, चार। और अब जब यहां से ऊपर आएंगे, ऊपर आएंगे, ऊपर कितना में आ रहे हैं, आठ में आ रहे हैं बाबू, ऊपर आठ में आ रहे हैं। बट रिजर्व में जब आगे गए थे, आगे जाने का मतलब क्या, नीचे जाना, समझ रहे हैं ना, ईयर ऑन ईयर। जैसे मान लो यहां से यहां आया, फिर यहां से यहां आया, फिर यहां लास्ट में यहां जाके निकलता है, याद आ रहा है, फोर्थ ईयर में जाके सारा रिजर्व से पैसा निकलता है। देख लो, कोई भी सम उठा के देख लो, फोर्थ ईयर में जाके रिजर्व से पैसा निकलता है। तो जब तुम आगे लेके जा रहे हैं तो तुम कितना पे लेके जा रहे हैं, चार पे। फिर जब तुम टान रहे तो कितना पे टान रहे हैं, आठ पे। सो इससे अल्टीमेटली इंपैक्ट क्या आ रहा है, इंपैक्ट क्या आ रहा है बोलो, एनपीवी will be lower, ठीक है। यही उल्टा कर दो, आगे लेके जा रहा है दस पे, टान रहा है आठ पे, तो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। दोनों पैसे में तो फर्क ही नहीं पड़ता है, ठीक है।
आइए next question number 10, force of interest delta T कितना दे दिया है, 0.03 प्लस 0.005 टी 0.07, ठीक है। एसी ऑन, एसी ऑन है बेटा, बट दोनों एसी बंद में कैसे होगा बता? तुम लोग ब्रेकफास्ट भी नहीं किया होगा ना। इसके बाद ये वाला पेपर खत्म होगा, फिर हम 10-15 मिनट का ब्रेक दे देंगे, ठीक है। डेल्टा टी आ गया। Derive and simplify as far as possible expressions for VT, ठीक है। वीटी के लिए एक्सप्रेशन बनाना है। सो वीटी मेरा पहले वाले में क्या हो जाएगा बताइए? So this will be what, exponential minus integration 0 से t 0.03 प्लस 0.005 एस। यही गड़बड़ हो जाएगा भाई, जीरो वीरो में ही गड़बड़ होता है, 4 के जगह 6, यही सब में प्रो-, हाँ एस टी जनरलाइज, जनरलाइज एक्सप्रेशन निकाल रहे हैं ना। ये पहला हो गया। फिर when t is greater than 8, अब जैसे ये वाला मेरा आएगा, ये पूरा सॉल्व नहीं करूंगा मैं, ये वाला मेरा आएगा exponential minus 0.03 t plus 0.0025 T square, ठीक है। अब क्या करूंगा, यहां पर मैं इसको ब्रेक करूंगा, v 0 से 8, v 8 से t, तो इसमें मैं 8 डालूंगा, राइट, कंटिन्यूअस है, ठीक है, 8 डालेंगे और दूसरा वाला मेरे को क्या दे दिया, 0.07। सो 8 डालने से मेरा क्या आ जाएगा, e to the power minus 0.40 exponential minus 8 to T 0.07 DS, ठीक है ना।
Zero point zero seven T हो रहा है, zero point zero seven T हो रहा है यहां पर, तभी तो ऐसे लिखे हैं उसको। फिर वही बात, तीन नंबर तो चला गया ना। अरे तुम तो टी बोला, टी माइनस एट होगा तो वही तो, वही तो एग्जाम में तो वही तो, वही तो होता है, तो यही तो तेरा पंद्रह बीस नंबर, ऐसा नहीं होता भाई, एग्जाम में और नर्वस फील करेगा। ठीक है, कितना आएगा इससे? E to the power 0.16 minus 0.07 T. इसके बाद में बोल रहा है demonstrate that it will take more than 8 years for an investment to double in value. तो दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला, ये वाला, this is V zero से टी ना, सो ए जीरो से टी क्या हो जाएगा? E to the power 0.07 T minus, clear है? अब यहां पर पहले 8 डालिए, e to the power 0.07 into eight minus 0.16, बताइए कितना आ रहा है? ये आएगा e to the power 0.40, so which is 1.49, which is less than 2, तो प्रूव हो गया। फिर बोला calculate showing all, all working the exact time, so कुछ नहीं करेंगे, e to the power 0.07 T minus 0.16 is equal to 2। अब यहां से इक्वेट करके आंसर निकालो, क्योंकि ये दूसरा वाला है ना, पहला वाला इसमें यूज नहीं करेंगे। The inflation rate over the first 10 years has been constant 2% convertible quarterly. क्या दिया है? I four. Calculate the real rate of return obtained on an investment made over this period. कुछ नहीं है, पहला 10 साल का पहले वो निकाल लो। टोटल इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा? 1.005 है ना, अरे 2% आई फोर है ना, सो क्वार्टरली इन्फ्लेशन क्या होगा? 0.5%, सो 1.005 to the power 10 into 4, 10 साल 4 क्वार्टर करके, ठीक है। और 10 साल का पहले वो निकालो, 10 साल का वो, अब देखो मैं एक ही बार में पूरा लिख देता हूं, e to the power 0.07 into 10 minus 0.16 whole divide by 1.005 to the power 40। हम लोगों को क्या बोला? Real rate of return Nominal rate per annum convertible quarterly ना, तो ये क्या हो जाएगा, 1 plus I four by four whole to the power 40, है ना। 40 क्वार्टर के लिए निकाल लो, बस इसको सॉल्व कर लो। 13 नंबर का क्वेश्चन है ये। ओ मैडम जी हो गया, बैटरी डाउन। सॉल्व करिए इसको, सॉल्व करिए। माने ये ना समझा तुम लोग कैसे किया है? पहले क्या प्रॉब्लम है बोलो। सेकेंड पार्ट कौन सा वाला, पार्ट टू ए और बी? कुछ नहीं है, तुमको बोला 8 साल में पैसा डबल होगा, चेक कर लो। अपने पास में अक्यूमुलेशन डिस्काउंटिंग फैक्टर है, दूसरा वाला, क्योंकि 8 साल बोला है ना, तो दूसरा वाला यूज करो। पहला वाला भी यूज कर सकते हैं स्पेसिफिकली टू 8। अरे जैसे इसके पहले वाला में देखो ना, आपने क्या किए थे, 8 साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर अपना आया था e to the power minus point four, उसको 1 बाय करेंगे तो e to the power point four which is 1 point something, तो 2 तो नहीं हो रहा है, 2 होने से ना डबल होगा, 1 रुपया लगाए वो 2 रुपया हो गया, सो 2 नहीं हो रहा है। सो बेसिकली 8 साल में तो पैसा डबल नहीं हो रहा है ऐसा रेट ऑफ रिटर्न से। फिर बोला कब होगा, तो दूसरा वाला यूज करेंगे क्योंकि 8 साल से ज्यादा हो गया ना अब तो, अब तो 8 साल से कम हो नहीं सकता, because 8 साल में कितना आ रहा है अक्यूमुलेशन फैक्टर, 1.49 समथिंग आ रहा है। सो इसीलिए मैं क्या किया, दूसरा वाला जो था उसमें टी रहने दिया, इक्वल टू 2 कर दिया, because that is the accumulation factor, और अक्यूमुलेशन फैक्टर will be 2। कब वो टी निकालना है तो वहाँ से सॉल्व करेंगे टी को। <clears throat> फिर पार्ट 3 में बोल रहा है inflation rate over the first 10 years has been constant at 2%, so 2% पे कांस्टेंट है बोला है, तो फिर उसको सॉल्व करेंगे हम लोग। इन्फ्लेशन क्या बोला है, 2% क्वार्टर कन्वर्टिबल, सो 0.5% आएगा, सो फैक्टर क्या बनेगा इन्फ्लेशन का, वन पॉइंट डबल जीरो फाइव, चालीस फैक्ट, चालीस क्वार्टर है, so one point double zero five to the power forty, and interest क्या होगा जो अपने किए थे e to the power zero point zero seven into ten minus zero point one six. हम्म, क्या एक्सटेंशन है, देखो बड़ा है क्या, ले आ। डेल्टा बोला कहाँ है थर्ड पार्ट में, डेल्टा कहाँ से लगेगा, डेल्टा ही तो किया हूँ मैं। नहीं एक सेकंड हमको बोलने तो ना, हाँ बोलना, बोल कैसे करेंगे, बोल बोल।
कैसे कर रहे भाई, ये कैसे कर रहे तुम? तुम क्वेश्चन रीड ही नहीं किया है क्लियरली। एक बार लैपटॉप छोड़ दो, अभी सुन लो पहले, ठीक है, फिर जब ब्रेक होगा तो फिर लगा लेना। फिर तुम्हें कैसे बोल रहा है? आठ साल के बाद बोला है डेल्टा सात परसेंट है, तो पहला आठ साल का क्या भाई? आज ना हम पढ़ा रहे हैं यहां पर खड़ा होके पांच सौ बच्चा लोग को, पहला आठ साल का मेहनत तुम नहीं देखेगा? टाइम एट के बाद से बोल रहे डेल्टा कांस्टेंट हो रहा है, तुम कुछ भी थोड़ी करके आ जाएगा एग्जाम में, तुमको नंबर मिल जाएगा। अगर तुमको यही करना था तो फिर हम लोग निकाले क्यों फिर बीटी? क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, सब लोग लैपटॉप तो छोड़ दो, अभी ये क्वेश्चन में ध्यान देगा सब लोग। A loan is repaid over a term of twenty years, so N मेरा कितना है, ठीक है, by monthly installment paid in arrears during the first year the annual rate of payment is five thousand. This rate then reduces by three hundred at the start of each subsequent year of the term up to and including the start of the tenth year, after which the rate remains unchanged. माने देखो पहला साल में बोला है पांच हजार per annum but paid monthly in arrear, फिर चार हजार सात सौ, चार हजार चार सौ and so on for tenth. तो total number of decrease will be nine times, ठीक है। The installments were calculated using nominal rate interest nine percent convertible monthly, मतलब पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, फैक्टर बनेगा one point double zero seven five, ठीक है, and ten point five convertible monthly for the remainder using appropriate annuity functions, amount of the loan, uh, capital interest component of the sixth monthly installment. ये क्वेश्चन है, ये टफ लग गया।
सर एग्जाम के एक दिन बाद तो आप ऐसा नहीं बोले।
हम्म, नहीं, इसमें क्या होगा ना, एक तो अपने को डिक्रीज बोला है, ठीक है। देखो बिल्डअप करने में ऐसे नहीं होता है कि एक बार में तुम बनाएगा बन जाएगा। सो let's start. अपने को क्या बोला है, मंथली इन अरियर बोला है,
सर लेकिन आप इसमें नॉन डिक्रीज बोले, up to the start of tenth year बोला है,
मैंने नौ बार होगा,
स्टार्ट ऑफ टेंथ ईयर।
हाँ, start of tenth year, tenth year चालू हो गया ना रे मेरा भाई, आप समझा? एक बार ना नॉर्मल बनाते हैं, ठीक है, फिर देखेंगे, ठीक है। तो नॉर्मल में क्या बन रहा है, five thousand A one twelve plus चार हजार सात सौ A one twelve V plus dot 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 plus पांच हजार से माइनस करो तीन सौ इंटू नौ, तो कितना आ रहा है, तेईस सौ, तेईस सौ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तेईस सौ, उसके बाद बोला है, बट तेईस सौ को अलग अलग करना पड़ेगा because rate भी चेंज हो रहा है। तो तेईस सौ बोलो A one twelve V to the power nine plus तेईस सौ ए टेन ट्वेल्व, ये मेरा इक्वेशन बन गया, राइट? यहां तक से किसी को कोई भी डाउट? एकदम क्लियर है। अब, अब सो देखो क्यों करेंगे, टेंथ वाला हो गया ना, ठीक है। प्रॉब्लम बोलो, मंथली इन एरियर हो गया ना, ए वन ट्वेल्व, ये वाला वी क्यों हो रहा पता है? यहां से यहां का है ए वन ट्वेल्व तो वैल्यू यहां गिर गया, यहां से यहां का है ए वन ट्वेल्व वैल्यू यहां गिरा, फिर यहां से यहां भी तो लाना पड़ेगा, यहां से यहां का है ए वन ट्वेल्व वैल्यू यहां गिरेगा, फिर दो साल, हाँ वो कर रहा हूं मैं, बट ये जो we to the power ten आएगा ये ओल्ड रेट पे आएगा। पहला दस साल में there is some problem, तो पहला दस साल के लिए हम लोग ए वन ट्वेल्व को बाहर ले लेते हैं, ठीक है। सो अंदर में, में क्या बन जाएगा, ठीक है, फिर हम लोग बनाएंगे यही तो है, हाँ, और कुछ है क्या इसमें? ठीक है, एनुअल में कन्वर्ट कर लेंगे तो ये वाला अपना हो गया। फिर उसके बाद यहां पर तेईस सौ ए ये पहला वाला पार्ट है, एकदम सिंपल था, एक बार में बनाए बन गया। ठीक है, इसके बाद में क्या बोल रहा है, calculate using appropriate annuity factors sixth monthly instalment. So sixth monthly instalment के बारे में बोल रहा है, सिक्स्थ मंथली इंस्टॉलमेंट। हाँ, calculate using appropriate annuity factors बोला है। मैं बोलूं इससे इजी ना, ना कुछ था ना कुछ हो सकता है। रेट्रो से ही कर लेते, चलो ये बोला रेट्रो से ही कर लेते, रेट्रो से इजी होगा क्योंकि जस्ट चालू ही हुआ है अभी, ये आ जाएगा इससे। ठीक है, मंथ्स का अपने को पता है, X is the loan amount, X is the loan amount. So one क्या है, नौ परसेंट बोला है क्या, कितना बोला है? So one point double zero seven five to the power six minus five thousand by twelve, monthly in arrear है ना? अरे बोलो ना यार, बट एक मिनट, सिक्स का बोला है ना निकालने, ये क्या आ जाएगा इससे मेरा,
आफ्टर मंथ फाइव।
इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा जीरो पॉइंट डबल जीरो तो क्या आ जाएगा मेरा, ठीक है, और फिर माइनस करूँगा, वाहियात क्वेश्चन है, नाइन परसेंट है ना, so point zero nine divide by twelve, convertible monthly दिया है ना, हाँ मंथ्स में काम कर रहे हैं यहां पर, ठीक है, बोलो बोलो, हम्म, ये लोग भी वैसे ही किए हैं। That's it, September 23 paper for you. ठीक है, थ्योरी एक संग करा देगा मैम, करा देगा, मैम करा देगा। अभी टाइम है, एक्स वेक्स सब लेके एक संग एक दिन करा देगा। ठीक है, बोलो ये क्वेश्चन सबको समझ में आया? तुम लोग को एग्जाम में कभी खुशी कोई गम देखा है? उसमें बोलता है जीवन में कभी भी कठिनाई हो, आंख बंद करो, अपने माँ बाप का नाम लो, सारा नहीं कोई दिक्कत नहीं है भाई। एग्जाम में अगर हल्का सा भी ऊंच नीच हुआ तो, तो टाइम ही टाइम है हमारे पास। हाँ यस, ठीक है। तो वैसे ही सारा रास्ता खुल जाएगा। कैसे? फर्स्ट प्रिंसिपल से। फर्स्ट मैं, मैं बोला, मैं, मेरे को भी नहीं पता था, मैं ट्राई किया, मैं ट्राई किया, मेरे से एक बार बन गया, अलग बात है। तुम लोग ट्राई कर सकते हैं अलग अलग तरीके से। नहीं ये चीज मैं बोला, मैं पेपर मिलते ही बनाया तो एक बार में मेरे को नहीं बना, उस, दूसरे दिन वैसा नहीं है, वो बना दिया था, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो इसको अलग अलग तरीके से ट्राई करना। अब जैसे इसमें ऐसा भी हो सकता है कि तुम लोग को आईए टाइप का भी कोई चीज दे दे, तो उसमें भी अब जैसे आईए ही है इनफैक्ट, मतलब यही टाइप का चीज मंथ्स में आईए, बेसिकली मंथ्स में आईए एंड वर्किंग एनुअल में करना कंपलसरी होगा। मतलब समझो पेमेंट हो रहा है मंथ्स में बट इंक्रीज हो रहा है एनुअली, तो ये टाइप का केस समझना था, यही समझ लिए बस, और क्या। इसमें एक और आ सकता है, तुम लोग इसमें फंसेगा कब पता है? जब तुम लोग मंथ्स में काम करने का ट्राई करेगा तब नहीं बनेगा। बोल। हाँ एनुअल हो रहा है, हाँ सिक्स, अबे एक साल में बारह महीना होता है, पहला साल में ही घूम रहे हैं हम लोग। तुम अब देखा है मंथली, तो फिर ये हम लोग क्यों किए? तो उस समय समझ में आ गया था? कैसे समझ में आ गया जब तुम बोला अभी मंथली देखा है तो ये सब? मैं तुमको लगा होगा सर जबरदस्ती का ज्ञान दे रहे हैं, घुमा के करा रहे हैं। ठीक है, ब्रेक है दस मिनट का, तुम लोग खावा के कुछ आना है तो आ जाओ फटाफट।